Bihar विधानसभा चुनाव के महासंग्राम की पहली परीक्षा यानी पहले चरण का मतदान जारी है। पहले चरण में कुल इकहत्तर विधानसभा सीटों पर मतदान हो रहा है। सुबह से ही पोलिंग बूथ्स पर मतदाताओं की लंबी कतारें लगी हुई हैं। कुछ स्थानों पर शुरुआत में इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन और वीवीपैट मशीनों की दिक्कतों की खबरें आईं, लेकिन बाद में फिर वोटिंग ने रफ्तार पकड़ी। दोपहर एक बजे तक तैंतीस दशमलव एक एक प्रतिशत मतदान हो चुका है। उधर कोरोना काल में मतदान के लिए विशेष व्यवस्था की गई है। प्रधानमंत्री मोदी, तेजस्वी यादव, नीतीश कुमार ने लोगों से सावधानी बरतते हुए मतदान की अपील की। पहले चरण में कुल एक हजार छियासठ उम्मीदवारों की किस्मत का फैसला होना है। वहीं दूसरी तरफ दिग्गजों की रैलियां भी चल रही हैं। हम आपको बता दें कि पहले चरण के अब तक के मतदान में एक बजे तक की अगर बात करें तो तैंतीस दशमलव एक एक प्रतिशत मतदान हो चुका है। पोलिंग बूथों पर मतदाताओं की लंबी कतारें देखी जा रही है। इस बीच कांग्रेस के नेता राहुल गांधी ने दूसरे चरण के लिए रैली की और राज्य की नीतीश सरकार के साथ साथ केंद्र की मोदी सरकार पर भी निशाना साधा। उन्होंने कहा कि दो करोड़ नौकरी युवाओं को देने की जो बात है प्रधानमंत्री की, वो झूठी है, लोग ये जानते हैं। मैं ये गारंटी लेता हूं कि अगर प्रधानमंत्री यहां आकर ये बात कहेंगे तो भीड़ उन्हें यहां से निकाल देगी। उन्होंने कहा कि हमें, हमारे अंदर सिर्फ एक ही कमी है कि हमें झूठ बोलना नहीं आता, हम प्रधानमंत्री से झूठ बोलने में प्रतियोगिता नहीं कर सकते। तो राहुल गांधी का निशाना जहां जारी है, वहीं पहले चरण में हम आपको बता दें कि ये लगभग दक्षिणी कश्मीर, दक्षिणी या माफ कीजिए Bihar का इलाका है, जहां पहले चरण में इन सीटों पर मतदान हो रहा है। कुल, कुल इकहत्तर विधानसभा सीटों पर वोटिंग हो रही है। एक हजार छियासठ उम्मीदवार अपनी किस्मत आजमाने उतरे हैं और राज्य के कुल सात दशमलव दो नौ करोड़ वोटर्स में दो दशमलव एक चार करोड़ इसी चरण में अपने वोट का इस्तेमाल करेंगे।